जय mahadev. महारुद्र को कोटि नमन करते हुए, माँ Rudrachandika को कोटि नमन करते हुए, भगवती माँ आदिशक्ति को कोटि नमन करते हुए आज की इस वीडियो को प्रारंभ करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, जिस प्रकार से आप लोग वीडियो को शेयर भी कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर रहे हैं और वीडियो को लाइक भी कर रहे हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो वीडियो को ज़रूर ही लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे भी सेट करिए। रुद्र चंडिका रहस्य, रुद्र चंडिका की साधना क्यों करनी चाहिए, रुद्र चंडिका का साधना क्यों किया जाता है, करने का लाभ क्या है, इस वीडियो पे वीडियो में हम वर्णना करेंगे। तो आप लोग ध्यान से वीडियो को सुनिए। जो ज्ञान मैंने अपने प्रैक्टिकल वेस में अर्जित किया है उसी को मैं आप लोगों को जो देने वाला हूँ, आप लोगों को समक्ष रखने वाला हूँ। देखिए, कोई भी कितना भी ज्ञानी है, हर ज्ञान को वो कवर नहीं कर सकता किसी भी टॉपिक पे। तो अगर कुछ ज्ञान छूट जाता है तो आगे उसको त्रुटि को मार्जित किया जाएगा, त्रुटि होता है, या फिर कोई अगर ऐसी ज्ञान है जो मैं दे नहीं पाऊँगा, आने वाले समय में दिया जाएगा। मैं कई सालों से एक ऐसी विषय पे शोध कर रहा था और आज भी कर रहा हूँ। इसकी तलाश पता नहीं कब संपन्न होगी, कब ख़त्म होगी, लेकिन जो है वो टॉपिक है कि रुद्रचंडी, Rudrachandika की साधना, Rudrachandika की उपासना जीवन की सर्वोत्तम उपासना में से एक है, एक उच्च कोटि की उपासना है। इसको मुख्यतः जो लोग तंत्र साधनाएं करते हैं, मुख्यतः काली तंत्रम, काली तंत्रसार जो लोग उसको आ, मंत्र को आ, मतलब जा, जाप करते हैं, ग्रहण करते हैं, उनके लिए रुद्रचंडी की उपासना बहुत मुख्य रहता है। आज हम पहले हमने एक रुद्रचंडी पाठ का एक वीडियो बनाया था। उस वीडियो में बहुत सारे लोगों ने हमें आके कुछ गलत बोला कि आप जो है आप इसकी जो है कोई विनियोग नहीं दिए, कुछ भी नहीं दिए। देखिए, वो मैं बस अपने भक्ति भाव से पाठ करके आपको सुनाया रुद्रचंडी पाठ। मैंने कभी ये नहीं कहा कि आप लोग उसको सुन के पाठ करें या फिर उसको बस जाने। तब तक इंटरनेट में, हमारे यूट्यूब में रुद्रचंडी का पाठ कोई भी नहीं था। जैसे ही हमने रुद्रचंडी का पाठ दिए, बहुत सारे लोग रुद्रचंडी की साधनाएं, उपासनाएं देने लगे, पाठ देने लगे, बहुत कुछ करने लगे। लेकिन मैं जो बात बताता हूँ वो अपने प्रैक्टिकल ज्ञान जो है उसके बेस पे बताता हूँ, ना ही कोई पुस्तक ज्ञान देता हूँ। जी, पुस्तक को देखना जरूरी है, पुस्तक से ग्रहण करना जरूरी है, ग्रंथों से ग्रहण करना जरूरी है, कोई तंत्र रहस्य पुस्तक से ग्रहण करना जरूरी है, लेकिन जो ज्ञान को हम समझा पाएंगे उसी प्रकार की ही बात हम बोलते हैं। देखिए, रुद्र चंडिका की उपासना क्यों करना चाहिए? जब जीवन में आपके घोर शत्रु आ जाएं, अघोर नहीं घोर मतलब भयंकर शत्रु आ जाएं, चाहे वो आपके आंतरिक शत्रु है, रोग है, पीड़ा है, व्याधि है, कुछ भी है, कोई ऐसे शत्रुता हो जाए बिना मतलब का कोर्ट कचहरी केस कुछ भी, बहुत सारे जीवन में कष्ट आ जाए, तो रुद्र चंडिका की उपासना करना चाहिए। और रुद्र चंडिका की उपासना से आपकी ग्रहों का जो भी है, मुख्यतः राहु केतु शनि एवं कोई भी ग्रह है, वो आपकी आपके ऊपर कृपा करने लगते हैं। तो कृपा कैसे करते हैं? ऐसा नहीं कि वो आप पाठ कर दिए वो आपको छोड़ देंगे, आप गलत काम करेंगे, ऐसे नहीं। जब आप पाठ करते हैं रुद्रचंडी की साधना या रुद्रचंडी के पाठ या फिर रुद्रचंडी की कोई भी मंत्र जाप या भी किसी प्रकार की साधना अनुष्ठान करते हैं, आपके सारे बुरे कर्म कटने लगते हैं और माँ बहुत जल्द आपको जो है कर्म की सजा देने लगती है। आपको आपको धीरे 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 जो आप किए हैं, जो भी कुछ है, आपको सुधारने की पूरी तरह से वो कोशिश करेंगी और सुधार देंगी पूरी तरह। उसी समय आप अच्छे कर्म करने लगते हैं, दान पुण्य अच्छे कर्म करने लगते हैं, लोगों को सहायता करने लगते हैं, तो ग्रह आपके ऊपर संतुष्ट होते हैं और आपके जीवन में बदलाव जरूर होता है। रुद्रचंडिका की साधना से आपकी वाणी शक्ति जो है वो भी तेज होती है। आप किसी जगह पे आप लीडर रूप में काम करते हैं, टीम लीड पे काम करते हैं, कुछ भी करते हैं, उसमें आपकी एक प्रकार की ऐसा शक्ति आएगी जो आप पूरी तरह से टीम को लेके जो कोई भी काम कर रहे हैं उसमें आपका विजय लाभ जरूर होगा। रुद्रचंडिका की उपासना, रुद्रचंडिका की साधना करने से व्यक्ति विशेष के जीवन में जो भी उसका प्रॉब्लम है उसके हिसाब से भी दूर होता है। मैं अपने एक्सपीरियंस से कहूँगा कि मेरे जीवन में कुछ जो कुछ भी है वो माँ उसको पूरी तरह से जो है मुझे रास्ता दिखाई। <coughs> आपके जीवन में, में कुछ अलग प्रकार की परिवर्तन हो सकता है। इसीलिए किसी एक साधक की अनुभूति पे, एक साधक की जीवन के परिवर्तन पे ये कहा नहीं जाता कि देवी आपको यही यही चीज़ दूंगी, लेकिन बेसिक इस प्रकार से ही चीज़ घटित होता है। लेकिन सर्वप्रथम यही बात है कि आजकल आपको बहुत सारे जगह में पुस्तक मिल जाएंगे, बहुत सारे जगह में इनकी उपासना मिल जाएंगे, लेकिन रुद्रचंडिका की साधना किन किन मार्ग में होता है और कैसे किया जाता है और करना जरूरी कब हो जाता है। देखिए, पहले हम बता देते हैं हम किस मार्ग में रुद्रचंडिका की उपासना करते हैं। देखिए, हमारा जो मार्ग है, हम जिस मार्ग में रुद्रचंडिका को उपासना करते हैं, ये पूर्णतः दक्षिण मार्ग भी उपासना है और हम जो उन इनकी उपासना करते हैं रुद्र के माध्यम से करते हैं। यानी पहले रुद्र की साधना करते हैं, रुद्रदेव को प्रसन्न किए, यानी भगवान महारुद्र को प्रसन्न किए, उसके बाद उनके उपासना के बाद भगवती रुद्रचंडिका की उपासना में हम जो है आग्रह किए और धीरे धीरे करके उपासना की। जब भी हम भगवती रुद्रचंडिका का पाठ करते हैं, तब आपके मन में Rudra Sadhana के प्रति जो है इच्छा जागृत हो जाएगा। या फिर जब रुद्र Rudra Sadhana करते हैं तब भगवती रुद्र चंडिका की साधना करने के लिए आपके मन में जो है आशा जागृत हो जाएगा। वो रुद्र काली हैं, रुद्र चंडी हैं, महारुद्राणी हैं। ये इनकी शक्ति इतनी प्रखर होती है, इसको रोक पाना बड़े बड़े बिरले के लिए कठिन हो जाता है। और कोई अगर इनकी शक्ति को जन कल्याण के लिए यूज करता है तो वो सबसे अच्छा होता है। निजी स्वार्थ के लिए इनकी शक्ति को ज़रूरत करने का आवश्यकता नहीं पड़ता। जिस दिन से ही माँ रुद्रचंडी की उपासना आप करते हो, आपके जीवन में पूर्णतः अच्छा चीज़ ही घटित होता है। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें, सुने, वीडियो को लाइक करें। अगर रुद्रचंडिका की उपासना करना चाहते हैं, इसकी ज़्यादातर बंगाल में इसकी उपासना बहुत ज़्यादा होती है और इनकी उपासना श्मशान कालिका की उपासना से पूर्व रुद्रचंडिका की उपासना होता है। इनको श्मशान चंडिका भी कहा जाता है। देखिए, दक्षिण कालिका, श्मशान कालिका और रुद्र चंडिका का कंसेप्ट अलग है। मैं आपको बता दूं, दिखने में सेम लगते हैं, मतलब दिखने में आपको लगेगा कि हाँ जो रुद्रचंडी है वो श्मशान कालिका है, श्मशान, ऐसा नहीं है। ये जो इनकी जो उपासना होती है, महाकालिका की, श्मशान कालिका की जो वाम मार्ग में उपासना करते हैं, उनकी उपासना से पूर्व भगवती रुद्र चंडिका को आह्वान करके वो लोग रुद्र चंडी का पाठ करते हैं, विभिन्न प्रकार की मुद्राएं, विनियोग वगैरह सब कुछ करते हैं। उसके बाद ही भगवती माँ श्मशान कालिका को प्रसन्न करने के लिए वो जो है आगे बढ़ते हैं। मेरे मुझे जहाँ तक नॉलेज है, जहाँ तक हमने विद्वानों से इस बारे में जो भी है, हमें जो भी मिला है, वाम मार्ग की साधना ये। लेकिन हमारे जो मार्ग होता है, हम जिस मार्ग में करते हैं, रुद्र को प्रसन्न करने के बाद हमें कम से कम इनको जानने के लिए, समझ के समझने के लिए चार साल ऑलरेडी लग चुके हैं। अभी भी हम इनके बारे में बहुत सारे चीज़ को जान रहे हैं। ये तो आखिरी सांस तक पूरी तरह से रहस्य, कोई भी रहस्य को सुलझा नहीं जा सकता, क्योंकि ये भगवती हैं। तो रुद्र चंडिका की उपासना आपके आप अपने हिसाब से ही आप कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, भगवान रुद्र की, रुद्र बाबा का उपासना करके रुद्र चंडी का उपासना आप अगर गृहस्थ हैं, इसी मार्ग को ही चुनें। अगर आप ऑफिस जाते हैं, काम करते हैं, भगवती की कृपा पाना है, भगवती का जो है सुरक्षा बलय आपकी जीवन में लाना है, भगवती कैसी सुरक्षा करेंगी इस बात को सोचना है, तो आप निश्चित रूप से जो है दक्षिण मार्ग में साधना करें। लेकिन अगर आप तांत्रिक हैं, तंत्र की दुनिया की वो उच्च कोटि की सिद्धि को प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको बिना गुरु इस साधना को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसमें आपकी मानसिक विक्षिप्तता भी हो सकती है और आपको विभिन्न प्रकार की हानि भी हो सकता है।
ऐसे भी बहुत सारे लोग क्या सोचते हैं कि हम Rudrachandika का मंत्र दे देंगे, कुछ करेंगे, लेकिन एक बार जो कोई भी Rudrachandika उपासना जो उपासना प्रारंभ करता है, इनको इनकी उपासना छोड़ना नहीं चाहिए, अन्यथा बहुत बुरा होता है। कुछ नहीं होता है तो आप भाव नैवेद्य अर्पित कर सकते हैं, इनका पूजन वर्णन, इनकी जयकार लगा सकते हैं, इनकी जो है उपासना कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक बार भी इनकी उपासना छोड़ देते हैं, ये अच्छा नहीं होता है। ये बात ठीक है, शरीर का कुछ प्रॉब्लम है, कुछ है, दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना, दो महीना, तीन महीना बंद हो गया, हृदय में ही माँ को स्मरण करिए, ठीक है। लेकिन उपासना इसको एक बार करके छोड़ने की बात आप बिल्कुल भी मन में ला लाए, अन्यथा बहुत बुरा होगा। इसीलिए हमारा जो मार्ग है, इस मार्ग में हम आपको बोलेंगे कि क्या कैसे होता है, पूजन क्या होता है, उसके बारे में सौम्य का आइडिया देंगे और कुछ बोलेंगे। लेकिन जो लोग पूर्णतः तांत्रिक सिद्धि प्राप्त करते हैं, तांत्रिक सिद्धि करना चाहते हैं, ये सबसे ज़्यादा जो बंगाल में होता है और बंगाल बंगाल में इनकी जो उपासना जो होता है, तारापीठ में भी होता है और कालीघाट में भी होता है और बहुत ऐसे जगह पे होता है जहाँ पे बहुत काली माता की उपासक रहते हैं, उच्च कोटि के साधक होते हैं वो लोग। उनकी तंत्र की क्रियाएं बहुत गूढ़ होती है और बहुत बहुत प्रबल होता है। और विशेषतः इनकी जो पूजा होता है, काली पूजा की रात में होता है, काली अमावस्या की रात में होता है और उसमें एक दिवसीय साधना और विभिन्न प्रकार से होता है। रुद्रचंडी पाठ में आप सुन सकते हैं मत्स्य मांसा परायण, तो ये परायणी, तो इसमें इस प्रकार की बहुत सारे होता है। कुछ कुछ लोग मांस के बदल उड़द का इस्तेमाल करते हैं और विभिन्न प्रकार की मुद्राएं क्रियाओं से इनकी उपासना करते हैं वाम मार्ग। लेकिन हमारे जो मार्ग है, इस मार्ग में हम देवी की जब उपासना करते हैं, जैसे ही इनकी भोग नॉर्मली रहता है, खीर दीजिए या फिर मिठाई दीजिए या फिर कुछ भी दीजिए, विभिन्न प्रकार की सात्विक, विभिन्न प्रकार की जो फल है उस प्रकार से उनकी पूजन किया जाता है और देवी प्रसन्न भी होती हैं और देवी कृपा भी बारिश करती हैं। बहुत सारे लोग हमें बार बार कमेंट करते हैं, मेल करते हैं, आप रुद्रचंडी के बारे में बताएं, रुद्रचंडी की साधना दीजिए। बहुत सारे लोग हमें ये सवाल करते हैं कि आप Rudrachandika साधना दीजिए, Rudrachandika मंत्र जाप वगैरह कुछ भी दीजिए ऐसा। देखिए, सर्वप्रथम मैं मैं यही कहूँगा कि Rudrachandika का जो रहस्य है, उनकी जो मंत्र साधना है, ये ऐसे हलवा के रूप में बांटने के लिए नहीं है। ये माँ खुद आपको चयन करेंगी कि कौन उसका साधक बन सकता है। ऐसे करोड़ों लोग रुद्रचंडी करना चाहेंगे, लेकिन हर कोई नहीं कर सकता है। लेकिन एक बात समझ लीजिए, माँ रुद्रचंडी की जो तंत्र साधनाएं, उपासनाएं या दक्षिण मार्ग कोई भी होता है, सर्वप्रथम ये बहुत बड़ी जनकल्याण के लिए होता है। मानो किसी किसी समय में कोई भी प्रकार की दो राजाओं में युद्ध होता है, युद्ध में सैनिक वगैरह होते हैं, तो वो युद्ध करने लगते हैं। उसमें से एक राजा उसकी धर्म बल प्रबल है और कोई दूसरा जो है वो ज़बरदस्ती उसी राज को अख्तियार करना चाहता है।
उसी समय बगलामुखी अनुष्ठान से पहले भी रुद्रचंडिका की अनुष्ठान किया जाता है, ऐसा भी है। और रुद्रचंडिका की वो अनुष्ठान होता है, उसमें प्रबलतम प्रबल बड़े बड़े लोग उसमें मंत्र जाप करते हैं, साधना अनुष्ठान करते हैं। शत्रुकुल की पूरी सैन्य को ही वो नाश कर देते हैं और शत्रुकुल की पूरी सैन्य किस प्रकार से एक एक अनजान रोग से पीड़ित हो जाएगा, उनकी शरीर क्षीण हो जाएगा और वो हार जाएंगी। लेकिन इसमें मैं यही कहूँगा, जो लोग पूरी तरह से ग्रस्त हैं, पूजा पाठ करते हैं, ये जो है वो माँ को रुद्र बाबा के स्वरूप, रुद्र बाबा के बाद आप रुद्र चंडिका की उपासना करने के लिए आप कोशिश करें। देखिए अभी आप बोलेंगे तो आप खुद ही हमें बता दीजिए। देखिए मैं बहुत सारे चीज़ को ऐसे रिसर्च करता हूँ। आजकल की इस दुनिया में किसी का ऊपर भरोसा नहीं होता कि माँ की वो पूरी तरह से वो भक्ति करेगा। बहुत सारे लोग आते हैं, बोलते हैं कि हम मंत्र जाप जरूर करेंगे, पूजा पाठ जरूर करेंगे। कुछ दिन मंत्र जाप पूजा पाठ करने के बाद वो छोड़ देते हैं और उसका जो दुष्परिणाम है वो हमारे ऊपर भी आ सकता है। इसीलिए बहुत सोच समझ कर ही ये विद्या को दिया जाता है। हमारे पास बहुत सारे विदेश से ऐसे लोग हमारे पास कांटेक्ट किए थे जो कि रुद्रचंडी कहीं से देख के मंत्र साधना किए, किसी का साइटिका का प्रॉब्लम निकल गया, किसी का और कुछ प्रॉब्लम निकल गया और उसकी ऊर्जा को वो हैंडल नहीं कर पाए और संभाल नहीं पाए। बाद में उनको बताया गया, उसके करने के बाद ही उनके जीवन में सुधार आया था। लेकिन रुद्रचंडी का साधना भी अगर कोई देता है, मैं भी उसको प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में किसी प्रकार की अगर मेरी वाणी वो सुन रहे हैं, मैं बताऊंगा रुद्रचंडिका की साधना देने से पहले बहुत बार सोच समझ कर देना चाहिए। और जो जिसके वो खुद ही खुद ही उसमें लिखा गया है, अगर कोई अगर इसको बिना भक्ति का पाठ करेगा वो नर्क में जाएगा और विष्ठायम जाए तो कृमि, मतलब जैसे कहते हैं ना आपकी पेट में कीड़े हो जाते हैं, जैसे मल में जाते हैं कृमि, उस प्रकार से ही ऐसे परिस्थिति हो जाएगा। ये बहुत सारे राज हैं, रुद्रचंडी का ऐसे ऐसा विषय है, उनकी नाम स्मरण मात्र से, उनकी नाम मुंह से बोलने मात्र से ही बॉडी में ही ऊर्जा का संचार हो जाता है। आप इस बात को सुन रहे हैं, आप अपने अंदर ही इस बात को समझ पा रहे होंगे कि आचार्य जो बोल रहे हैं ये सत्य बोल रहे हैं या फिर कुछ बोल रहे हैं। क्योंकि मैं अगर इस प्रकार की साधना को बांटना होता तो मैं बहुत पहले ऐसे दे दिया होता है। डेली पाँच या दस हमारे पास ईमेल आते हैं इस साधना को करने के लिए, लेकिन हम उनको कुछ बोल नहीं पाते, कुछ दे नहीं पाते। इसका कारण यही है। सर्वप्रथम अगर आप इसको करना चाहते हैं, महारुद्र की, रुद्र भगवान की उपासना करिए। भविष्य में आप किसी भी प्रकार की गुरु जो उनके सानिध्य में रुद्रचंडी आपको सिखाएंगे, कोई मार्ग अगर देखिए अभी आप बोलेंगे कि आप रुद्र के मार्ग में जा रहे हैं तो केवल आप ही दे दीजिए, ऐसा नहीं।
दुनिया में करोड़ों करोड़ रुद्र साधक हैं, करोड़ों करोड़ बाबा रुद्र की उपासना कर रहे हैं। हाँ, हालांकि कुछ लोग बहुत भक्ति भाव से कर रहे हैं, कुछ लोग उसको अलग रूप से कर रहे हैं। कोई भी व्यक्ति अगर रुद्रचंडी का उपासना दे रहे हैं उसको पूरी तरह से अच्छी तरह से सीखिए और जीवन में उतारिए। अगर आपको वो नहीं करना है तो आप बहुत अपना नुकसान करेंगे और बहुत गलत रूप में वो साधना एंड होगा और आपको बहुत भारी नुकसान होगा। आप सोचते हैं कि हम रुद्रचंडी माँ का एक मंत्र जाप कर देंगे, शत्रु का नाश हो गया, फिर छोड़ देंगे। ऐसे लोग किए हैं क्योंकि उनको बस, क्योंकि आजकल दुनिया है, हर कोई भी व्यक्ति साधना देता है अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए, आध्यात्मिक उन्नति लोगों का करवाने के लिए, वो सही है, वो कोई गलत नहीं है। लेकिन गलती आप में है। आप अगर भगवती को एक बार उनको प्रसन्न करते हो, फिर बाद में उनकी उपासना नहीं करते हो। मैं आपको ये कहूँगा कि जीवन में हर उपासना को आप आधा अधूरा करके, थोड़ा बहुत बाईपास करके, हाथ जोड़कर माफ़ी मांग के ऐसे आपको माफ़ी मिल सकता है। लेकिन महालक्ष्मी की उपासना और रुद्रचंडी की उपासना ऐसा है, वो जीवन में आप उसको थोड़ा सा भी अगर गलती, मतलब जानबूझकर गलती करते हो, अनादर करते हो, तो आपको जीवन में बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। <laughs> तो जो लोग लक्ष्मी पुराण का पाठ जानते हैं, हमारे यहाँ पे मार्गशीर्ष महीना में जो है लक्ष्मी पुराण का पूरा पाठ होता है, और वहाँ पे जानते हैं अगर भगवान चाहिए, चलिए वो लीला है कुछ भी है, लेकिन अगर जगन्नाथ भगवान को ही महालक्ष्मी माँ इतनी परीक्षा ले सकती हैं तो और साधारण मनुष्य क्या है। इसीलिए महालक्ष्मी की उपासना को करके आधा में छोड़ना मतलब अपनी सर्वनाश ही लेना है, और रुद्र चंडिका की उपासना को आपको आधा में छोड़ना नहीं है। मेरी प्रयास यही है, अगले छः महीने, एक साल में, दो साल में अगर मैं इस पूरी तरह से साधना की विधि को निकाल पाता हूँ, अगर भगवती की कृपा हुआ तो एक दो महीने, पाँच महीने कभी भी निकल सकते हैं। अगर निकाल पाता हूँ तो मैं आपको बोलूँगा, वरना ये मेरी एक इन्फॉर्मेशन वीडियो थी। जो लोग रुद्र चंडिका की उपासना साधना करना चाहते हैं, इस विषय को पूरी तरह से समझ लीजिए, जान लीजिए। हम यहाँ किसी को डराने के लिए नहीं बैठे हैं। अगर किसी को ये लगता है हम झूठ बोल रहे हैं तो हवाबाजी करके वो रुद्र चंडिका साधना करे और अपने जीवन में कैसा कठिन स्थिति आता है वो देखे। अगर भक्ति में वो करेगा उसकी विजय सुनिश्चित है, अगर वैसे अभक्ति में करेगा उसको कुछ मिलने नहीं वाला है, क्योंकि वो बहुत सारे लोग ऐसे बढ़ जाते हैं कि शत्रुनाश कर देंगे, कुछ कर देंगे। ऐसे करने से कुछ नहीं होता है, हो तो जाता है शत्रु का नाश, लेकिन बाद में तुम्हारा भी नाश होता है, क्योंकि तुम्हारे अंदर भक्ति नहीं रहता है। दुनिया में आप आग के ऊपर, आग के साथ कभी खेल, आग को लेके आप खेल नहीं सकते। उस प्रकार से रुद्रचंडी ऐसे होते हैं ना, उनकी अपने शरीर में अगर रुद्र विद्या ना हो तो रुद्रचंडिका को हजम करना बहुत ही कठिन होता है। अगर आप एकमात्र ही रुद्रचंडिका की अगर अनुष्ठान करना चाहते हैं तो आप जो है, जो अगर आपकी मार्ग चयन करिए, उसी उपयुक्त आप गुरु की जो है तलाश करिए, गुरु को आप ढूंढ लीजिए। गुरु ढूंढने के बाद रुद्रचंडिका की पूरा उपासना करें और आपकी जीवन को बदल दीजिए। तो रुद्रचंडिका की उपासना काली तंत्रम की एक सर्वबृहत उपासना है।
आप बड़े से बड़े भी साधना करने से पहले इसको अगर कर देंगे तो विजय सुनिश्चित है। जैसे अपराजिता विद्या एक ऐसी विद्या है जिसमें अपराजिता साधक को पराजय करना कठिन हो जाता है, उसी प्रकार से रुद्र चंडिका की उपासना ऐसा है, उसको कोई भी शत्रु हानि नहीं पहुंचा सकता और वो शत्रु तो शत्रु, शत्रु कुल को ही वो नाश कर देती हैं। जय भगवती रुद्र चंडिका। पसंद आए तो लाइक करो।